एक वक्त की बात है, किसी शहर में एक कंजूस ब्राहमन रहता था, एक दिन उसे भिक्षा में जो सत्तु मिला, उसमें से थोड़ा खाकर बाकी का उसने एक मटके में भरकर रख दिया, फिर उसने उस मटके को खूटी से तांग दिया और पास में ही खाट डाल कर सो गया, सोते बेच कर बक्रियां खरीद लूँगा, बाद में इन बक्रियों को बेच कर गाय खरीद लूँगा, इसके बाद भेंस और घोरी भी खरीद लूँगा, कंजूस ब्राहमन कलपनाओं की विच्चत दुनिया में पूरी तरह खो चुका था, उसने सोचा कि घोरों को अच्छी क मैं उसका नाम मंगल रखूंगा, फिर जब मेरा बच्चा अपने पैरों पर चलने लगेगा, तो मैं दूर से ही उसे खेलते हुए देखकर आनंग लूँगा, जब बच्चा मुझी परेशान करने लगेगा, तो मैं गुस्से में पत्नी को बोलूँगा और कहूंगा कि तुम बच्चे को ठीक से संभाल भी नहीं सकते हो, अगर वो घर के काम में व्यस्त होगी और मेरी बात का पालन नहीं करेगी, तो मैं दूर से ही उसे खेलते हुए देखकर आनंग लूँगा, जब बच्चा मुझी परेशान करने लगेगा, तो मैं गुस्से में पत्नी को बोलू और कहूंगा कि तुम बच्चे को ठीक से संभाल भी नहीं सकते हो, अगर वो घर के काम में व्यस्त होगी और मेरी बात का पालन नहीं करेगी, तब मैं गुस्से में उठकर उसके पास जाऊंगा और उसे पैर से थोकर मारूंगा, ये सारी बाते सोचते सोचते ब्राहमन का पैर उपर उठता है और सत्तु से भरे मटके में ठोकर मार देता है, जिससे उसका मटका तूट जाता है, इस तरह सत्तु से भरे मटके के साथ ही कंजूस ब्राहमन का सपना भी चतना चूर हो जाता है, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि किसी भी काम को करते वक्त मन में ल लोब नहीं आना चाहिए लोब का फल कभी भी मीठा नहीं होता है साथ ही सिर्फ सपने देखने से सफलता नहीं मिलती इसके लिए मेहनत करना भी जरूरी है